हाय चैंपियंस, कैसे हैं आप सभी लोग? सो, उम्मीद करते हैं आपकी तैयारी medhavi के साथ बहुत ऑसम चल रही होगी अपने इस प्यारे से ब्यूटीफुल से फेवरेट Unacademy NEET के यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अलग सा टॉपिक डिस्कस करने वाला हूं, that is notes taking technique. Because अगर आप बात करते हैं बच्चों NEET के एग्जामिनेशन की, मैं हमेशा से अपने स्टूडेंट्स से कहता चला आया हूं कि अगर आप NEET को ढंग से ऑब्जर्व करो तो NEET जो है इज ऑल अबाउट विड्थ, ठीक है, NEET is all about width. कितना, कितना वास्ट चीजें आपको आती है, कितनी ज्यादा चीजें आपको आती, कितनी गहराई में आती है, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। हालांकि इस बार 2021 के पेपर ने थोड़ा सा इस डेफिनेशन को चेंज किया है, तो ऑफ कोर्स हम लोग गहराई में तो पढ़ ही रहे हैं। रिसेंटली आप लोग medhavi की क्लासेस अगर देख रहे हैं तो कितना मैं डीप डाइविंग आप लोगों को फिजिक्स में लेकर जा रहा हूं। वेक्टर अलजेब्रा के सारे लेक्चर्स देखो, कितने ऑसम तरीके से एक एक चीज को डिटेल में एक्सप्लेन किया है। So NEET is all about width, not depth, ऐसा कहना जरूरी नहीं है, बट यस हम कॉन्सेप्ट्स बहुत डेप्थ में जाकर पढ़ते हैं। कुल मिलाकर यह है कि NEET की तैयारी में दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना ज्यादा जरूरी है syllabus completion, syllabus completion is must बच्चों, ठीक है, syllabus कंप्लीशन मस्ट है, तो इसका रिवीजन वेरी वेरी मस्ट है बच्चों, ठीक है। syllabus का कंप्लीशन अगर मस्ट है तो इसका जो रिवीजन है वो वेरी वेरी मस्ट है, यानी कि बहुत ज्यादा नीडेड है। अगर ये जरूरत है तो ये अति जरूरत है, अगर ये आवश्यक है तो ये अति आवश्यक है। और अगर आपको रिवीजन करना है, रिवीजन करना है तो अच्छे नोट्स आपके पास होने चाहिए रिवाइज करने के लिए। सेल्फ मेड नोट्स होने चाहिए, टीचर के बनाए हुए नहीं, किसी दोस्त के बनाए हुए नहीं, बाजार में बिकने वाले नहीं, तुम्हारे खुद के। सो, जब जब आप medhavi की लाइव क्लास ले रहे हैं, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, मैं आपको वो बस यहां पर बता देता हूं। सबसे पहला काम, अगर आप इस तरह की कोई एक कॉपी अगर अपने पास लेकर आते हैं, तो जैसे ये कॉपी है तो इसके स्टार्टिंग के, है ना, अगर ये कॉपी है तो स्टार्टिंग के कुछ पांच सात पेज बच्चों, ठीक है, स्टार्टिंग के कुछ पांच सात पेज ऐसे आपको खाली छोड़ना है, ठीक है, स्टार्टिंग के पांच सात पेज छोड़ दिए और चैप्टर शुरू यहां से होगा। अगर आप वेक्टर अलजेब्रा की बात करो तो chapter will start from here. ये पांच सात पेज छूटे हुए हैं। अब इसमें क्या करोगे, तो लेक्चर में कभी-कभी आप लोगों को इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए जाते हैं, फॉर्मूलाज बताए जाते हैं, ठीक है, कुछ ऐसे पॉइंट्स बताए जाते हैं जिनमें कॉमन मिस्टेक्स होती हैं, उन पॉइंट्स को उन आगे वाले पांच से दस पन्नों में तुम लोग लिखोगे तो तुम्हारे क्लास नोट्स भी हो गए और तुम्हारे साथ के साथ शॉर्ट नोट्स भी हो गए। तुम्हें पता ही नहीं चलेगा कि कब तुम्हारे पास जो है फ्लैश कार्ड्स तैयार हो गए, फ्लो चार्ट्स तैयार हो गए, शॉर्ट नोट्स तैयार हो गए।
तो इफेक्टिव मेहनत होगी आप लोगों की। हर दिन का काम अगर हर दिन किया, आज की medhavi की क्लास ली, सारे नोट्स लिखे और साथ ही साथ जितने इंपॉर्टेंट फैक्टर्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट बताते जा रहे हैं। तो क्लास में क्या करना है, जब आप ड्यूरिंग द क्लास नोट्स ले रहे हैं, ठीक है, when you are taking the notes during the class, ठीक है, ड्यूरिंग क्लास अगर आप क्या कर रहे हैं, नोट्स अगर टेक कर रहे हैं या नोट्स अगर बना रहे हैं, during the class notes taking में आप लोगों को क्या करना है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। पहली चीज ये, ठीक है, सिंगल कलर पेन होना चाहिए दोस्तों, ठीक है, सिंगल कलर पेन होना चाहिए, ऐसा नहीं कि मल्टी कलर पेन के साथ उलझे हुए हैं, सिंगल कलर पेन होना चाहिए, राइट। इंपॉर्टेंट पॉइंट को आपको हाईलाइट करना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट कोई भी नोट आ रहा है, इंपॉर्टेंट नोट है या कोई भी अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो उसको आप क्या करेंगे, इस तरह के स्टार बनाकर या इस तरह के सेमीकॉलन बनाकर मार्क कर लो। लेटर, लेटर आप इसमें क्या करेंगे, लेटर आपके पास यहां पर होना चाहिए highlighter, letter highlight the same, आप इसको क्या कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं सेम। अब जब आपने इसको हाईलाइट कर दिया और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है या फिर इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है या फिर एक ऐसा क्रूशियल पॉइंट है जो अक्सर स्टूडेंट्स गलती करते हैं, ट्रिकी पॉइंट है जहां पर फंस, फंसते हैं हमेशा, तो इस पॉइंट को आपने स्टार मार्क करके, क्योंकि चलती क्लास में आपको हाईलाइट करना या अलग कलर से लिखना, इन सब बातों का वक्त नहीं मिलेगा, बिकॉज आप क्लास भी तो ले रहे हैं ना, तो आपको केवल सिंगल कलर पेन से लिख लेना है और उसको सेमीकोलन में डाल दो। बाद में जब आपकी क्लास खत्म हो गई, जब अब आपका सारी क्लासेस खत्म हो गई सारे चैप्टर्स की, और अब आप रिवाइज करने बैठे, सारे सब्जेक्ट्स की क्लासेस खत्म होने के बाद अब आपने सोचा कि बिफोर सॉल्विंग द क्वेश्चन एक बार मैं क्लास नोट्स को रिवाइज कर लेता हूं। तो आपने जब रिवाइज किया तो ड्यूरिंग रिवीजन आप उसको हाईलाइट कर दो, और जब आप इसको हाईलाइट कर रहे हो तो इस पॉइंट को उठा के यहां ले आइए। वो जो स्टार्टिंग के फाइव टू टेन पेजेस है ना, वो जो स्टार्टिंग के फाइव टू टेन पेजेस है ना, वहां पर ले जाकर इसको लिख दो। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में यहां पर जाकर आप इस पॉइंट को उठाकर डालो। ये शॉर्ट नोट्स की तैयारी हो गई आपकी, ये क्लास नोट्स भी हो गए और ये पॉइंट उठ के यहां आ गया तो ये शॉर्ट नोट्स भी हो रहे हैं। ऐसे सारे चैप्टर्स के सारी क्लासेस के नोट्स को जब आप तैयार कर रहे हो तो बेहतर आपके पास क्लास नोट्स भी हो गए और बेहतर से बेहतर आपके पास शॉर्ट नोट्स भी तैयार हो गए, जो रिवीजन में आपको काफी हेल्प करेंगे। समटाइम्स यू फाउंड कि यार मेरे पास केवल दस मिनट है चैप्टर को रिवाइज करने के लिए, ये स्टार्टिंग के पांच से दस पेज पढ़े, आपका काम हो गया। और आपको लग रहा है कि यार यहां पर ये जो पॉइंट लिखा है इसके आगे पीछे की कहानी आप भूल रहे हैं, आपको डिटेल में जाना है, यहां से उठ के आप यहां आ गए, लेक्चर नोट्स पे आ गए, तो डिटेल में भी मिल गया, शॉर्ट में भी मिल गया, आप ही का खुद का बनाया हुआ, और आपको लॉन्ग रन तक याद रहेगा क्योंकि तुम खुद लिख रहे हो जो कुछ भी तुम्हें समझाया गया उस बात। ठीक है, ये पहली चीज, इतना काम आप करेंगे। अच्छा, इसके अलावा नोट्स टेकिंग में और क्या काम करना है, जब आपने क्लास नोट डाउन करी, जब आपने क्वेश्चंस नोट डाउन करे, तो क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त जब आप खुद ट्राई कर रहे होते हैं, सुनना मेरी बात को ध्यान से, जब आप क्वेश्चन सॉल्विंग कर रहे होते ड्यूरिंग द क्लास, आप करते ही हैं, है ना, ड्यूरिंग द क्लास आप क्या कर रहे होते हैं बच्चों, क्वेश्चन सॉल्विंग आपकी हो रही है, तो आप मिस्टेक करते हैं। आप क्या करते हैं, आप गलती करते हैं, है ना, आपने मिस्टेक करी, आपने मिस्टेक करी और वो जो एक्स वाई जेड मिस्टेक थी, अब आप उसको क्या करते हैं, टीचर जब सॉल्व करता है, ठीक है, आपने मिस्टेक करी और टीचर ने करेक्ट किया, ठीक है, आपने मिस्टेक करी और टीचर ने क्या किया, आपको करेक्ट किया। अब जब आप सॉल्यूशन देख रहे हैं लाइव क्लास में, ये कहानी कहां बता रहा हूं बच्चों, मैं लाइव क्लास की बता रहा हूं, तो आपने मिस्टेक करी, टीचर ने सही सॉल्यूशन किया, अब आप क्या करते हैं, उसको ऐसे काटते हैं, ठीक है, बहुत ईमानदार बच्चे होते हैं तो एकदम बिल्कुल ऐसा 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 रंगोली खेलने लग जाते हैं उसके साथ। नहीं, ऐसा ना करें, उसको कट करें आप उसके साइड में जहां कुछ भी गलती आपने लिखी ना, सपोज मान लीजिए फॉर्मूला आपने गलत लगा दिया, G M one M two है ना, G M one M two divided by R square करना था लेकिन आपने आर कर दिया, या आर स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगाना ही नहीं था लेकिन ये लिख दिया, तो इसको काटो मत। गलत फॉर्मूला आपने सोचा, गलत फॉर्मूला आपने लगाया, इसको काटो मत, उसके साइड में क्रॉस बनाओ और फिर इसके साइड में टीचर का करेक्ट फॉर्मूला लिखो। यहां पर टीचर का बताया करेक्ट फॉर्मूला कि भाई सवाल इससे नहीं सॉल्व होता, सवाल इससे नहीं सॉल्व होता, तुम गलत कर रहे थे। यहां आएगा G M one M two R plus H का होल स्क्वायर। तो आपको ध्यान रहेगा कि आपने कहां गलती करी थी। ऐसे काटने से ये कभी याद नहीं रहेगा। और ऐसे अगर आपने किया, रॉन्ग के साइड में छोटा सा क्रॉस कर लिया, करेक्ट को एज इट इज रहने दिया क्वेश्चन सॉल्विंग के टाइम पर, तो जब आप रिवाइज करेंगे ना तो ये गलती आपको दिखेगी, और जब ये गलती दिखेगी तो आप इसे दोहराएंगे नहीं। और यही तो हम चाहते हैं कि मिस्टेक्स करें, मिस्टेक्स से सीखें, लेकिन मिस्टेक्स को दोहराएं नहीं। तो ये एक काम आपको यहां पर करना है। This is something very interesting and additional जो मैं आप लोगों को बता रहा हूं। कई सारे टॉपर्स दिए हैं बच्चों, एमएमसी में पढ़ रहे हैं, दो तीन बच्चे aiims में भी हैं, ठीक है, aiims ऋषिकेश में हैं, aiims देवगढ़ में हैं, ठीक है, aiims भोपाल में हैं, aiims दिल्ली में हैं, ठीक है, एमजीएम में है, बहुत सारे जगह बच्चे पढ़ रहे हैं। मैं उनसे फ्रिक्वेंटली कभी-कभी बातें करते रहता हूं, फ्रिक्वेंट इन द सेंस कि हफ्ते भर में, पंद्रह दिन में, बीस दिन में मैं उनसे पूछता हूं कि यार बताओ कि जब तुम तैयारी कर रहे थे तुम्हें किन-किन बातों में डिफिकल्टी हुई थी, तुम क्या-क्या चीजों को मिस करते हो। तो one of the topper told me this, one of the topper told me this कि भैया आपकी ये बताई गई बात जो मुझे क्लास में आपने बताई थी किसी दिन स्पेशल क्लास में, और ये चीज मैंने ध्यान में रखी और आज मुझे इस चीज ने बहुत हेल्प, हेल्प करी और आज मैं एमजीएम मेडिकल कॉलेज में हूं। 656 मार्क्स नंबर लेकर आया था बेटा, 2020 में वो बालक, ठीक है। तो आप लोग भी इसको ध्यान रखें, इसको इंप्लीमेंट करें इस तरह से। ये आपका हो गया क्वेश्चन सॉल्विंग के टाइम पर। अब आप कहां जाएंगे, जब आपने लेक्चर नोट्स कॉपी कर लिए, लेक्चर को पूरी तरह से समझ लिया, लेक्चर के शॉर्ट नोट्स आपने ड्यूरिंग द रिवीजन बना लिए, फिर उसके बाद में आपने क्वेश्चन जब ड्यूरिंग द क्लास सॉल्व कर रहे थे, जरूरी नहीं कि हमेशा गलती करो, जब जब गलती करो तो ऐसा करना, ठीक है, जब जब गलती करो तो ऐसा करना। किसी किसी सवाल में ना तुम लोग सोच नहीं पाते हो, बहुत आगे की बात तुम्हें दिमाग में नहीं आती कि अब क्या करूं, तुम फंस जाते हो। फिर तुम्हें टीचर बताते हैं, ए बालक ऐसा करेंगे, तो तुम लिख लो उसको अपनी रीजनल लैंग्वेज में लिख लो, अठे मुंह ऐसो करूंगा, समझ रहे हो। जैसे मैं मारवाड़ी आदमी हूं तो मैंने मारवाड़ी में लिख लिया, अरे क्या फर्क पड़ता है, मेरे खुद के नोट्स हैं यार, मुझे खुद को देखना है, किसी को दिखाना नहीं है मुझे, राइट, मुझे समझ आना चाहिए। कट की इधर उधर की भसड़ नहीं मचानी बेटा अपन ने, ठीक है। ईमानदारी से अपना काम कर रहे हैं, अपने नोट्स हैं, तो उसमें अपनी भाषा में भी अगर लिख रहे हो ना तो कोई दिक्कत नहीं है, तो लिख लो यहां पर, यहां ऐसी गलती दोबारा नहीं करूंगा, ठीक है, समझ में आ गई बात। अब उसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपने during the class notes taking का ध्यान रख लिया क्या करना है, आफ्टर द क्लास आपको क्या करना वो समझ में आ गया है, during the class question solving में क्या करना वो समझ में आ गया है। अब आप लोग क्या करेंगे बच्चों, आफ्टर क्लास, यहां पर एक बात आपको बता देता हूं, ठीक है, आफ्टर क्लास, आफ्टर क्लास आप लोग है ना सॉल्व करेंगे पीवाईक्यूज, ठीक है, आफ्टर क्लास आप लोग सॉल्व करेंगे पीवाईक्यूज, है ना, आफ्टर क्लास आप लोग सॉल्व करेंगे पीवाईक्यूज। और जब पीवाईक्यूज को आप सॉल्व करते हैं तो पीवाईक्यू कौन कौन से टॉपिक से आए हैं, है ना, ये पीवाईक्यू है तो आपको इसका कॉन्सेप्ट पता चल जाएगा कि किस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। तो इसके कॉन्सेप्ट की इन नोट्स में क्या करोगे बच्चों, टैगिंग करोगे, है ना, कि यार ये क्लास में चीज पढ़ाई गई थी, क्लास में पढ़ाया था A cross B is equal to A B sine theta, और यहां पर एन केप होता है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, और ए क्रॉस बी जो है वो परपेंडिकुलर टू ए वेक्टर है, परपेंडिकुलर टू बी वेक्टर है, ये क्लास नोट्स में लिखा हुआ है और इसी पर बेस्ड हमारे पास एक पीवाईक्यू है। तो क्लास नोट्स में जाओ और इस जगह पर जाकर स्टार मार्क कर दो, तीन स्टार बना दो, दो स्टार बना दो, एक स्टार बना दो, अपना नाम लिख दो, कुछ भी, something there should be there, tagging करनी है, something should be there to tag. जो जो कॉन्सेप्ट तुम्हारे नोट्स में है अगर उन पर पीवाईक्यूज आए हैं उनको टैग। ये इतने ऑसम नोट्स होंगे, ये इतनी बेहतरीन प्लानिंग होगी, ये इतनी जबरदस्त तैयारी होगी, तुम एक दिन कहोगे आफ्टर कंप्लीशन ऑफ चैप्टर, वाह ताज मजा आ गया। इसके अलावा एक और चीज आप लोगों को जो करनी है, right, this is also told by one of the topper, ठीक है, जो अभी aiims देवगढ़ में है, उन्होंने कहा था कि भैया जब मॉड्यूल सॉल्व कर रहे हैं, है ना, वो मॉड्यूल सॉल्व करता था, वो किसी बुक को नहीं फॉलो करता था, है ना, और मैंने बुक्स और मॉड्यूल पर ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, नहीं देखा है तो जाकर देखो। वो मॉड्यूल सॉल्व करता था तो मॉड्यूल के अच्छे सवालों को 10 से 20 सवाल, 10 टू 20 क्वेश्चंस 10 टू 20 क्वेश्चंस अच्छे वाले, गुड लेवल, ठीक है बच्चों, कैसे वाले? गुड लेवल, यानी कि जो उनमें अच्छे कॉन्सेप्ट्स हैं, जिनमें फंसते हैं, तो ऐसे सवालों को वो क्या करता था, ऐसे स्टार मार्क करके रखता था। और जब चैप्टर कंप्लीट हो जाता था, एक बार फिर से इन्हीं 10-20 सवालों को उठा के सॉल्व कर लेता था। फिर 10 दिन बाद, 12 दिन बाद जब लगता था कि यार ये सेम चैप्टर मेरे हाथ से निकल रहा है, तो फिर से इन 10-20 सवालों को सॉल्व कर लेता था। ऐसे हर 10, 15, 20 दिन की साइकिल के बाद वो इन 10 टू 20 क्वेश्चंस को after revising this notes, after revising this notes, वो हर इन 10-20 दिन में इन 10-20 सवालों को सॉल्व करता था, तो उसका बैकलॉग कभी इकट्ठा नहीं हुआ और उसके दिमाग में ये बात भी नहीं रही कि यार मैं तो केवल रिवीजन करते जा रहा हूं, मैंने क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं करे। अब वो क्या कर रहा है, एक यूनिक टेक्निक ले आया, उसने क्वेश्चन भी सॉल्व किए और क्वेश्चंस के थ्रू रिवीजन भी कर लिया। ये काम आप लोगों को करना है। This is something very interesting. ये दो बातें, ये भी टॉपर की बताई हुई है, ये भी टॉपर की बताई हुई है। जब उन्हें सफलता मिली तो तुम्हें क्यों नहीं मिलेगी। इसके अलावा अगर तुम लोग कोई अतरंगी आइडिया सोचते हो, तुम्हारे दिमाग में आती है, तो डू शेयर विथ मी, मैं और बाकी बच्चों को वो बताऊंगा जरूर। तो ये थी note taking technique बच्चों, जो आपको काफी हेल्प करेगी during the class, after the class, किस तरह से आपको काम करना है। सिंगल कलर पेन, ज्यादा टाइम वेस्टेज नहीं करना है। कहीं पर अगर अंग्रेजी तक, तकलीफ दे रही है, अपनी रीजनल लैंग्वेज में लिख लीजिए, जो भाषा आपको पसंद आती है उसमें लिख लीजिए। उसके बाद में जब आप रिवाइज कर रहे हैं घर पर एक बार क्लास नोट्स को, जो जरूर करना चाहिए, आज की क्लास का एक बार आज ही रिवीजन जरूरी है, और उस रिवीजन के टाइम पर important points, note points, highlighted points को यहां ले जाकर आपको क्या करना है, हाईलाइट करना है, और फिर इन स्टार्टिंग के 5 टू 10 पेजेस में लिखना है। क्वेश्चन सॉल्विंग में आपको क्या ध्यान रखना है बता दिया, उसके बाद आपको पीवाईक्यू टेकिंग कैसे करनी है। These are the 3 important points जो आपको ध्यान रखने चाहिए during taking the class notes. Wish you all the very best. I hope ये वीडियो आपको काफी हेल्प करेगा। Do let me know in the comment section, इसको सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना। Till then, see ya, bye bye, take care. अपना ध्यान रखिएगा, आगे बढ़ते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा, हमेशा की तरह मचाते रहिएगा। Take care.